तो सिखों को लेकर BJP नेता का यह विवादित बयान, इतना भद्दा, इतनी भद्दी टिप्पणी, और वो भी देश की पहली महिला IPS और किसी राज्य की गवर्नर, सोचने से भी, कल्पना से विपरीत किरण बेदी का यह बयान, जिसको लेकर पूरे देश में नहीं विदेश में भी आलोचना हो रही है। तो ऐसा क्या कहा किरण बेदी ने, क्यों माफी मांगनी पड़ी? और यह पहली मर्तबा नहीं है जिस तरह वो विवादों में रही, इससे पहले भी कई ऐसे उन्होंने ट्वीट्स किए जिसको लेकर उनकी जग हसाई तक हुई। लेकिन सवाल यह कि पहली बार नहीं है जब वो इस तरह के विवाद खड़ी कर रही हों, लेकिन इस बार जो उन्होंने बयान दिया, बेहद भद्दा बयान सिखों को लेकर, पहले वो मैं आपको सुनाता हूं और फिर उसके बाद सिलसिलेवार तरीके से आपको बताऊंगा कि इस बयान की कैसे आलोचना हो रही है, कौन-कौन आलोचना कर रहे हैं और बाकायदा मुकदमा तक किरण बेदी पर दर्ज हो रहा है। लेकिन पहले यह बयान सुनिए, 15 सेकंड का यह बयान है और इस बयान में आप खुद ब खुद समझ जाएंगे कि आखिरकार किरण बेदी ने क्या कहा, वो भी 12 बजे को लेकर। ध्यान से सुनिएगा, किताब के विमोचन के वक्त किरण बेदी ने यह बयान दिया, सुनिए जरा।
भी होगा, ठीक है। अभी बजे हैं पूरे 20 मिनट कम 12, तो पूरे 12 बजे समाप्त। कोई सरदार जी नहीं है। कितने सरदार जी? दो, एक ही बड़े जनरल सरदार जी। तो सरदार जी मैं 12 बजे खत्म करूंगा।
बड़ा अटपटा लगता है दोस्तों, जो लोग ऐसी बातों पर हंसते हैं, तालियां बजाते हैं। याद कीजिए आपके स्कूल में भी कुछ इस तरह की टिप्पणियां होती होंगी जब आपस में एक सिख समुदाय के लड़के के साथ कोई विवाद हो जाता था। यह बचपने की बातें हैं और ये बातें भी क्यों, क्या आधार है इन बातों का, और ये मजाक और ये माखोल क्यों, जो बात किरण बेदी कह रही हैं। अब इसके बाद क्या हुआ, जैसे ही उनका यह बयान विवादों में आया उसके बाद मानो विरोध के स्वर सुर सुनाई देने लग गए। अब सुनिए कैसे कैसे फर्जी न्यूज का सहारा लिया, वो भी मैं आगे आपको बताऊंगा। कई ऐसे उदाहरण मैं आपके सामने रखूंगा। सिख गुरु निशाने पर लेते हैं आप किरण बेदी को, और दिल्ली सिख गुरुद्वारा प्रबंधन कमेटी ने इस बयान की निंदा की और उन्होंने कहा कि उनके बयान से सिख समुदाय आहत हुआ है और तुरंत वो माफी मांगे। वहीं सरदार जसप्रीत सिंह माटा ने मुखर्जी नगर में शिकायत दर्ज करवाई थाने में। अब दिल्ली सिख गुरुद्वारा प्रबंधन कमेटी के अध्यक्ष क्या कुछ कहते हैं, अब वो आपकी स्क्रीन पर है।
वो कहते हैं हरमीत सिंह कालका, जो उन्होंने कहा, उन्होंने कहा आश्चर्यजनक है कि देश की पहली महिला आईपीएस अधिकारी कहलाने वाली और संवैधानिक पदों पर रह चुकी बेदी को यह बात समझ नहीं आई कि वो किस कौम के खिलाफ ये बयानबाजी कर रही हैं। बेदी को जानना चाहिए जिस समय भारत की महिलाओं को बचाने के लिए गजनी के बाजार में ले जाया जाता था तो उस समय यही महिलाएं सिखों को आवाज लगाती थी कि उन्हें आकर बचा लें। उन्होंने कहा कि देश की महिलाओं और बेटी बहनों को बचाने का गौरव केवल सिखों के हिस्से में है, लेकिन आज वही औरत इसका मजाक बनाए, इससे ज्यादा अफसोस की बात कोई नहीं हो सकती। अब इसके बाद आपने भी किरण बेदी को निशाने पर ले लिया। Aam Aadmi Party ने भी इस मुद्दे को लेकर सीधे तौर पर किरण बेदी पे सवाल उठाए। Aam Aadmi Party के नेता हैं जरनैल सिंह, उन्होंने कैसे निशाने पर लिया अब वो आपको बताते हैं। जरनैल सिंह का बयान सामने आया और उन्होंने बाकायदा ट्वीट करके अपनी नाराजगी का इजहार किया, सिख समुदाय की नाराजगी का इजहार किया। उन्होंने कहा कि जब मुगल भारत को लूट रहे थे, बहन बेटियों को अगवा कर ले जा रहे थे, तब सिख ही उनसे डटकर लड़ते, बहन बेटियों की रक्षा करते थे। और हां, जिस 12 बजे का जिक्र किया उन्होंने बाखूबी इसका जवाब दिया। जिसकी टिप्पणी, जो भद्दी टिप्पणी किरण बेदी ने की, उसको लेकर उन्होंने बेहद सधे हुए अंदाज में इसका मुंहतोड़ जवाब दिया। कैसे? उन्होंने आगे अपने ट्वीट में लिखा कि 12 बजे मुगलों पर हमला करने का वक्त होता था। 12 बजे मुगलों पर हमला करने का वक्त होता था। 12 बजे का इतिहास यह है। शर्म आनी चाहिए भाजपा के टुच्ची सोच वाले नेताओं को जो इस एहसान के बदले सिखों का मजाक उड़ाते हैं। दोस्तों, दरअसल ये विवाद और बयान और बयानों के इतर किरण बेदी का इतिहास अब मैं आपको बताता हूं, क्योंकि किरण बेदी के बारे में जो लोग जानते हैं वो जानते हैं कि जिस समुदाय का वो मजाक उड़ा रही थी, या मैं मानता हूं कि उनसे गलती हो गई, वो उसी समुदाय से आती हैं। जिस समुदाय से आप आते हैं उनकी पृष्ठभूमि वही है, लेकिन उसके बावजूद आप इस तरह का भद्दा मजाक उड़ाएं, यह अपने आप में एक सवाल है। अब उदाहरण देता हूं आपको कि किरण बेदी कब कब इस तरह के विवादों में रही या विवादों में आना पसंद करती हैं। लेकिन उससे पहले आपको बताऊं कि किरण बेदी ने जो माफी मांगी है इस पूरे विवाद को लेकर, वो भी अब आपकी स्क्रीन पर है। ट्वीट उन्होंने अंग्रेजी में किया, मैं इसका हिंदी अनुवाद आपके सामने करता हूं। जो उन्होंने इंग्लिश में ट्वीट किया, उसी ट्वीट के हिसाब से हिंदी में जो उसका अनुवाद है वो अब आपकी स्क्रीन पर। मैं अपने धर्म से बेहद आस्था रखती हूं, मैं अपने समुदाय का सबसे ज्यादा सम्मान करती हूं, मैं बाबा नानक देव जी की भक्त हूं। मैंने जो भी दर्शकों से कहा, क्योंकि मैं भी वहां हूं, उसे कृपया गलत ना समझा जाए। मैं इसके लिए क्षमा चाहती हूं। मैं आखिरी व्यक्ति हूं जिसने किसी को चोट पहुंचाई। मैं सेवा और दया में विश्वास रखती हूं। दोस्तों, किरण बेदी ने सफाई तो दे दी, लेकिन यह विवाद जिसका अध्याय जहां से शुरू हुआ वो अध्याय दरअसल यहीं पर शुरू नहीं हुआ, इसकी एक अलग पृष्ठभूमि भी है। क्योंकि किरण बेदी की शादी ब्रिज बेदी से हुई, ब्रिज बेदी, और जहां तक मुझे ध्यान है या इस बात का एहसास है कि वो जिस पृष्ठभूमि से आती है वो सिख समुदाय ही है, क्योंकि उनकी दादी भी सिख ही थी। और ऐसे में अब जिसका जिक्र मैं कर रहा था, क्योंकि भले ही यह सवाल इसलिए भी हो जाता है कि क्या BJP में अपने आप को साबित करने के लिए इस तरह के बयान देना जरूरी है, वो भी किरण बेदी जैसी महिला जिनको पूरे देश में एक नजीर माना गया। खैर, अब मैं आपके सामने कुछ उदाहरण पेश करता हूं जल्दी से। यह उदाहरण उस ट्वीट से जुड़ा है जिसमें उन्होंने हाल ही में एक ट्वीट किया था और उस ट्वीट में यह दावा किया, ये ट्वीट में दावा वो कर रही हैं कि ये देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की माता है, मां है, और लगभग 90 से 95 साल की उम्र में वो कितनी चुस्त दुरुस्त हैं। दोस्तों, ये एक फेक न्यूज थी। ये महिला देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की माता नहीं थी, कोई और थी जिन्हें किरण बेदी ने ट्वीट किया। इसके बाद भी उनकी जगह आई हुई। मामला यहीं खत्म नहीं होता। अब एक और ट्वीट आपको दिखाता हूं। ये ट्वीट वैसे तो आपको याद भी होगा और आपने देखा भी होगा। इस ट्वीट में क्या होता है, ये किरण बेदी दावा करती है इस ट्वीट में कि नेशनल ज्योग्राफी चैनल ने करोड़ों रुपए खर्च करके एक फुटेज को खरीदा है। और वो फुटेज क्या है दोस्तों कि वेल निकलती है और हेलीकॉप्टर को खींच लेती है, और वो दावा करती हैं कि ये किस तरह से करोड़ों रुपए देकर इस फुटेज को फुटेज को नेशनल ज्योग्राफी ने खरीदा। लेकिन हकीकत कुछ और है। हकीकत क्या है दोस्तों, वो भी देखिए। 2017 में दरअसल एक फिल्म आई थी और उस फिल्म में इस शॉट का इस्तेमाल किया गया था, लेकिन किरण बेदी को मालूम नहीं कहां से यह ज्ञात हुआ, उन्होंने इसे ट्वीट किया और उसके बाद उनका मजाक बन गया। यह मामला अब जहां तक मुझे समझ में आ रहा है किरण बेदी के लिए एक बहुत बड़ा सिरदर्द साबित हो सकता है। या फिर उन्होंने क्या ये वाकई जानबूझ के ये बयान दिया, क्योंकि सिखों की भावनाओं को आहत करना और इस नजरिए से आहत करना, और क्या ये एक पृष्ठभूमि तैयार की जा रही है, यह भी एक अपने आप में बड़ा सवाल है। और इस सवाल के साथ छोड़ के जा रहा हूं कि किरण बेदी, मैं फिर कह रहा हूं कि देश के सामने किसी वक्त वो नजीर थी, लेकिन ऐसा ना हो कि आने वाले वक्त में लोग उनकी बातों को गंभीरता से लेना ही बंद कर दें। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।